नमस्कार। किताब किस्से कहानियों में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे एक ऐसी किताब की जिसने कि लोगों को गहराई से सोचने पर मजबूर कर दिया। इस किताब का नाम है aaj bhi khare hain talab. ये किताब तालाबों के इतिहास पर लिखी गई है, या यूँ कहें कि तालाब की कहानियों पर लिखी गई है, तालाब बनाने वालों पर लिखी गई है। ये बहुत ही शानदार विषय है और ऐसा विषय है जिसके बारे में लोगों ने कभी खास सोचा नहीं। इसके लेखक हैं अनुपम मिश्र। अनुपम मिश्र गांधी पीस फाउंडेशन यानी गाँधी शांति प्रतिष्ठान में काम किया करते थे। कुछ वर्ष पहले उनका निधन हो गया। गांधीवादी थे, पर्यावरणविद थे और सबसे बड़ी बात, वो सहज बुद्धि या जिसे कॉमन सेंस कहते हैं, उसके बड़े भारी हिमायती थे। उन्होंने पतली सी एक किताब लिखी और इस किताब में उन्होंने तालाब का जो महत्व है इसको बताने की कोशिश की। किताब की शुरुआत बड़ी रोचक होती है। वो एक कहानी से होती है जिसमें पहली लाइन में लेखक शुरू करता है, अच्छे अच्छे काम करते जाना, राजा ने कूड़न किसान से कहा था। और इसके बाद एक कहानी का जिक्र होता है कि कैसे एक किसान की बेटी को पारसमणि मिल जाती है और पारसमणि लेकर किसान जो है राजा के पास जाता है कि राजा ये मणि मुझे मिल गई है, इसको छूने से हर धातु सोना हो जाती है, तो मैं क्या करूँगा, आप रख लीजिए। और राजा कहता है कि ये मणि तुम अपने पास ही रख लो, हाँ बस अच्छे अच्छे काम करते जाना। और कूड़न और उसके जो चार भाई हैं वो तालाब बनाने निकल पड़ते हैं, क्योंकि जिस इलाके में वो रहते हैं वहाँ पानी की बड़ी कमी है। चारों भाई कालांतर में चार सरोवर बनाते हैं, बड़े-बड़े तालाब, और मध्य भारत में आज भी वो चार तालाब उन चारों भाइयों के नाम पर मिलते हैं। अब ये चार भाई इतिहास में कभी थे या नहीं, ये कहानी जो उन सुनाई जाती है वो सच है कि नहीं, ये तो नहीं पता, लेकिन चार तालाब आज भी हैं और वो किंवदंती आज भी लोगों के मानस पटल पर जिंदा है।
एक और ख़ास बात है इस किताब की कि इस किताब पर कोई कॉपीराइट नहीं है। जी हाँ, ये बहुत ही रोचक बात है। और चूंकि इस पर कोई कॉपीराइट नहीं है, इसलिए इसके कई संस्करण छपे, लोगों ने इसका अपनी अपनी तरह से इस्तेमाल किया। ऑल इंडिया रेडियो ने कई स्टेशंस पर इसका मंचन करवाया, लोग इसको पढ़ते रहे, अपने अपने ढंग से इस किताब की बाँच, इस किताब को बाँचते रहे और तालाब का महत्व लोगों की समझ में आने लगा। इस तालाब की कहानी में कई बातें बड़ी अद्भुत हैं और शैली इतनी अच्छी है मिश्रा जी के लिखने की कि आपकी हर तीसरी चौथी लाइन पर आप मुस्कुरा देंगे और आप सहज ही बोल उठेंगे, वाह क्या बात है। वो कहते हैं कि एक व्यक्ति तालाब बनवाता था, कुछ व्यक्ति तालाब बनाते थे और पूरा समाज उसे बचा कर रखता था। और ये बात वो इतनी काव्यात्मक भाषा में बोलते हैं कि आपकी तबीयत खुश हो जाएगी। सुनिए वो क्या कहते हैं। सैकड़ों हजारों तालाब अचानक शून्य से प्रकट नहीं हुए थे। इनके पीछे एक इकाई थी बनवाने वालों की, तो दहाई थी बनाने वालों की। यह इकाई दहाई मिलकर सैकड़ा हजार बनाती थीं। पिछले 200 वर्षों में नए किस्म की थोड़ी सी पढ़ाई पढ़ गए समाज ने इस इकाई दहाई सैकड़ा हजार को शून्य ही बना दिया है। सिर्फ एक छोटी सी लाइन से उन्होंने बदलते समय का पिछले 200 साल का इतिहास आपको समझा दिया। इस किताब में कई तालाबों की कहानी है, कई बड़े तालाब जो हम आज भी देखते हैं। पर अजीब बात यह है कि इसमें भोपाल का जो ताल है, बड़ा ताल, उसके बारे में उतनी बात नहीं करी गई है जितने कि उन तालाबों की जिसके बारे में लोगों की जानकारी बहुत कम है। उन, उन्होंने एक जैसलमेर में एक बहुत सुंदर तालाब है घड़सीसर, उसकी कहानी सुनाई और कहा कि पहले तालाब बनवाना, इस कहानी के जरिए वो ये बताना चाह रहे थे कि पहले तालाब बनवाना एक बहुत पुण्य का काम माना जाता था और इस काम को बड़े-बड़े राजा, महाराजा, रानियां, शहर के बड़े नगर सेठ, पैसे वाले, रसूखदार लोग, जनरल, ये सब बनवाते थे।
ऐसे में उन्होंने बताया कि जैसलमेर के जो राजा थे वो घड़सीसर बनाने के लिए उन्होंने जब आ, इसकी तैयारी शुरू करी तो वो खुद आए इसकी खुदाई के लिए। फिर पता लगा कि हर साल इसमें गाद भर जाती है। गाद मतलब मिट्टी धीरे धीरे वापस जमने लगती है। उसको साफ करने का भी उन्होंने एक पर्व तैयार किया, लहास करके, उल्लास से लहास हो गया। इस दिन राजा आता था, वो पहला तसला भर के मिट्टी निकालता था और फिर सब लोग जो थे मिट्टी निकालने कूद पड़ते थे और एक दूसरे को मिट्टी से सना देते थे। यही वो दिन होता था जिस दिन राजा और प्रजा कंधे से कंधा मिला के काम करती थी। राजा का कंधा प्रजा से टकराता था, पर कोई किसी बात का बुरा नहीं मानता था। और चूँकि राजा खुद मिट्टी हटाने आता था, इसलिए सारी की सारी प्रजा वहाँ आती थी और पूरे मनोयोग से मिट्टी निकालती थी ताकि तालाब तैयार हो सके नई बारिश में नया पानी भरने के लिए। अनुपम मिश्र कहते हैं कि समाज इतना अच्छे से व्यवस्थित था कि हर समय देश के अलग-अलग हिस्से में कौन सा टाइम ऐसा है जब बारिश खत्म होगी और पानी तालाब में इतना कम रह जाएगा कि हमको तालाब साफ करना है, तालाब में जमी जो मिट्टी है उसको साफ करना है। इसके दिन, इसके समय, इसके महीने, इसके हफ्ते हर अलग-अलग जगह पे निश्चित थे और समाज उसी के चारों तरफ अपनी जीवन शैली बुनता था। मिट्टी को या तालाब में भरने वाली मिट्टी को बुरा नहीं माना जाता था। उसको निकालने के लिए सब लोग जोड़ते थे। किसान सबसे ज़्यादा उसमें से मिट्टी निकाल ले जाते थे। क्यों? क्योंकि वो मिट्टी बड़ी उपजाऊ होती थी और उसके एवज में वो अपनी पंचायत को कुछ या तो पैसा देते थे या थोड़ा अनाज दे देते। साथ ही कुम्हार जो थे उस मिट्टी को ले जाते थे, उससे मिट्टी के बर्तन बहुत अच्छे बनते थे और बाकी लोग अपनी अपनी ज़रूरतों के हिसाब से उस मिट्टी को ले लेते थे। इसमें वास्तुकार भी शामिल होते थे, मूर्तिकार भी शामिल होते थे और इस तरह से ये जो प्रक्रिया थी ये चलती रहती थी। तालाब भी साफ रहते थे, लोगों की ज़रूरतें भी पूरी होती रहती थीं और सबसे बड़ी चीज़ ये पानी का संरक्षण होता रहता था।
उनकी किताब पढ़ते हुए मुझे याद आया कि मैं एक बार रीवा गया था और रीवा में मेरी मुलाकात एक वृद्ध सज्जन से हुई। तो उनका कहना था कि बुंदेलखंड में एक प्रथा चलती थी एक ज़माने में, तालाब और बाग की शादी। जी हाँ, ये बड़ी ही रोचक परंपरा थी। तो होता ये था कि हर साल एक निश्चित समय पे बाग की सफाई होती थी और तालाब की भी सफाई होती थी। कुछ गांवों में जहां तालाब और बाग नहीं थे या नए तालाब और बाग बनाए जाने होते थे, वहाँ क्या होता था कि पहले तालाब बनता था और जिन समय तालाब बन रहा होता था उसी समय आसपास एक बाग बनाने की भी व्यवस्था शुरू हो जाती थी। उसमें पेड़ लगाए जाते थे, घास लगाई जाती थी, बैठने के लिए छतरियां बनाई जाती थीं। और जब ये दोनों काम पूरे हो जाते थे और बारिश आती थी और तालाब भर जाता था, तब गांव के लोग दो भागों में बंट जाते थे। एक तालाब का परिवार हो जाता था, एक बाग का परिवार हो जाता था और बाग और तालाब के बीच में शादी करवा दी जाती थी। अब जो ससुराल पक्ष था, यानी जिनका तालाब था, ये उनके ऊपर, ये उनकी जिम्मेदारी थी कि वो बाग का ध्यान रखें और जो बाग का परिवार था उसकी ये जिम्मेदारी थी कि वो तालाब का ध्यान रखें। घर घर के और समाज के जो बड़े बुजुर्ग होते थे वो एक नियम बनाते थे कि तालाब के उस कोने में जहां से कि पानी बाहर निकलता है वहां पर ही सिर्फ ढोल और डंगर को ले जाके पानी पिलाया जाएगा और उस जहां वो पानी पीते हैं उसके बाद लोगों के नहाने और कपड़े धोने की व्यवस्था होगी। बाकी तालाब को किसी भी तरह से गंदा और खराब नहीं किया जाएगा। ये ऐसी मान्यता थी जिसको हर व्यक्ति मानता था, हर व्यक्ति मानता था। धीरे धीरे यह व्यवस्था टूटने लगी और इतनी टूटने लगी कि लोगों ने अपने यहाँ के तालाबों का ध्यान रखना बंद कर दिया। बाग कब के उजड़ गए और लोग पानी की कमी महसूस करने लगे। अजीब बात यह है कि अगर कहीं तालाब होता है तो उसके आसपास कुएँ भी बनने लगते हैं। क्यों? क्योंकि वो तालाब का पानी धीरे धीरे ज़मीन में अंदर रिसता जाता है, रिसता जाता है और ज़मीन के अंदर तमाम तरह के जल रास्ते बन जाते हैं, जल के भंडार बन जाते हैं और उनको जब आप कुआँ खोदेंगे तो उनमें पानी धीरे धीरे भर जाएगा। लेकिन मूल स्रोत अगर खत्म हो गया है तो ये बड़े बड़े कुएँ भी सूख जाएँगे। इस किताब में उन्होंने एक और बहुत ही मार्मिक बात कही और वो आपको सोचने पर मजबूर कर देगी। मध्य प्रदेश में एक शहर है सागर। सागर असल में एक झील के किनारे बसा है। झील एक ट्राइबल था, यानी आदिवासी व्यक्ति वो आया था और उसने यहाँ देखा कि पानी की कमी है। ये बात चार पाँच सौ साल पुरानी है और उसने अपने दम पर कुछ लोगों को जोड़ के एक बड़ी सी झील तैयार कर दी और उस झील का नाम दिया सागर। कालांतर में वहाँ शहर बस गया, शहर को लोग सागर बुलाने लगे। अब उस झील का बहुत सा हिस्सा नष्ट हो रहा है, पानी खराब हो गया है। हालाँकि वही पानी आज भी शहर को किसी तरह से जीवित रखता है। आज वहाँ पढ़े लिखे लोगों ने कई यूनिवर्सिटीज़ बनाई हैं, कई कॉलेजेस हैं, उसमें रिसर्च होती है। इस जो सागर झील है ये क्यों इतनी ख़राब हो गई, इसका क्या करना है, इसको कब ठीक करना है, इस पर कई पीएचडी हो चुकी हैं। लेकिन सागर का वो झील जो है बचाई नहीं जा पा रही है। और फिर वो सवाल पूछते हैं, अनुपम मिश्र ये कहते हैं कि कौन ज़्यादा महान है, वो अनपढ़ आदिवासी जिसने कि इतनी बड़ी एक झील तैयार कर दी, या वो सारे पढ़े लिखे लोग। असल में ये उनकी थीम लगातार चलती रहती है। वो आज की जो पढ़ाई है उसके घोर विरोधी दिखाई देते हैं और वो इसलिए दिखाई देते हैं कि उनका मानना यह है कि हमारी जो आधुनिक शिक्षा प्रणाली है उसने हमारे ही बच्चों को अपनी संस्कृति से पूरी तरह काट दिया है।
वो ये भी बताते हैं कि कैसे एक ज़माने में जब लड़के पढ़ लिख कर घर लौटते थे तो संभ्रांत परिवार या तो कुआँ खुदवाते थे या एक बड़ा तालाब बनवाते थे। और उनका कहना है कि बड़ी हैरानी की बात है कि ये प्रथा अभी 70-80 साल पहले तक अंत में पूरे उत्तर भारत में मधुबनी और दरभंगा, ये बिहार के दो इलाके हैं, यहाँ पर बची हुई थी 70-80 साल पहले तक, और फिर वो धीरे-धीरे लुप्त हो गई। मिश्रा जी की किताब को पढ़ के ये लगता है कि जल का संरक्षण बहुत ज़रूरी है। आज रेन वाटर हार्वेस्टिंग की इतनी बात होती है, आज से हज़ार साल, पंद्रह सौ साल, दो हज़ार साल पहले भारत में ऐसे लाखों लोग थे, हज़ारों लोग रहे होंगे जिन्होंने देश भर में ऐसे तालाबों का जाल बैठा बैठा दिया जो कि बारिश के पानी को संजो के रखता था। किताब में यह बात भी कही गई है कि आज तक ऐसा कोई सर्वे नहीं हुआ, और ये ध्यान रखें कि ये किताब 30 साल पहले लिखी गई थी और 30 साल पहले यानी उन्नीस सौ तिरानवे तक कोई ऐसा सर्वेक्षण नहीं हुआ था जो ये बता सके कि भारत में कितने तालाब हैं। लेकिन अंग्रेज़ों के जो गजेटियर थे उनसे उन्होंने आंकड़े निकाल निकाल के मिश्रा जी ने ये बताया कि भारत में करीब 10 या 11 लाख तालाब हैं और आज उन पर कोई ध्यान नहीं देता, उनकी बहुत बुरी स्थिति हो गई है। इसके बावजूद वो जिन गांवों और जिन कस्बों और शहरों के करीब हैं उनकी पानी की ज़रूरत के एक बहुत बड़े हिस्से को पूरा करते हैं। मिश्रा जी की किताब से एक बात और उभर कर आई और वो ये कि जो समाज पानी के महत्व को नहीं समझते और पानी के महत्व को समझने के बाद उसे बचाने, उसे सुरक्षित रखने और उसको सुधारने की कोई ठोस कदम नहीं उठाते, उनके लिए बाद में बड़ी चुनौतियाँ सामने आती हैं। तमाम ऐसे शहर हैं जो पानी की कमी के कारण उजड़ गए। इतिहास में ऐसे बहुत से शहर हैं। एक शहर तो जयपुर के पास ही है, भानगढ़। भानगढ़ के किले में पानी की कमी हुई और पानी की कमी के कारण सब कुछ नष्ट हो गया। शहर का शहर खाली हो गया। आज हम इस बात को लेकर बहुत आश्वस्त रहते हैं कि अगर हमारे शहर में पानी नहीं है तो कहीं और से आ जाएगा। पर मूल बात यह है कि हमको हमारे आसपास पानी को बचाने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। किताब को पढ़ते हुए मुझे ये भी ध्यान आया कि एक डॉक्टर जोशी हुआ करते थे बीकानेर की एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में, और वो ऐसे व्यक्ति थे जो गंगा नहर आज राजस्थान से बह रही है, जिसे इंदिरा गांधी नहर भी कहा जाता है, वो उसके बहुत हिमायती नहीं थे। मैंने उनसे पूछा, ऐसा क्यों? उनका कि पानी की इफरात लोगों को पानी की इज्जत नहीं करवाती। लोग पानी की बेइज्जती करने लगते हैं, उसे बर्बाद करने लगते हैं। उनका ये कहना था कि नदी के किनारे उभरने वाली सभ्यताएँ पानी के इफरात के कारण पानी की कभी इज्जत नहीं करती और एक दिन उनका पतन हो जाता है। लेकिन रेगिस्तान में रहने वाली सभ्यताएँ कभी ख़त्म नहीं होती, क्योंकि वो पानी की बहुत इज्जत करती हैं। तो घूम के बात आती है वापस किताब पर। किताब में भी यही बात अनुपम मिश्र कहते हैं, लेकिन आपको ये लग रहा होगा कि वो भारत की इस परिस्थिति से काफ़ी विचलित हैं। वो विचलित बिल्कुल नहीं है। किताब कहती है कि ये भले ही हो कि हम अपने तालाबों पर आज ध्यान नहीं दे रहे, लेकिन तालाब का महत्व आज भी हमारे दिमाग के किसी कोने में हमारी एक बड़ी जनसंख्या के मा, मानस पटल का हिस्सा है। और चूँकि वो हिस्सा है, इसलिए एक न एक दिन लोग अपने तालाबों को बचाने के लिए, उनके संरक्षण के लिए आगे आएँगे और आने लगे हैं। और अपना किताब का अंत वो बहुत खूबसूरती से करते हैं, ये कहते हुए कि उपेक्षा की इस आंधी में कई तालाब फिर भी खड़े हैं। देश भर में कोई आठ से दस लाख तालाब आज भी भर रहे हैं और वरुण देवता का प्रसाद सुपात्रों के साथ साथ कुपात्रों में भी बांट रहे हैं। उनकी मजबूत बनक इसका एक कारण है, पर एकमात्र कारण नहीं है। तब तो मजबूत पत्थर के बने पुराने किले खंडहरों में नहीं बदलते। कई तरफ से टूट चुके समाज में तालाबों की स्मृति अभी भी शेष है। स्मृति की यह मजबूती पत्थर की मजबूती से ज़्यादा मजबूत है। कुछ कानों में आज भी यह स्वर गूंजता है, अच्छे अच्छे काम करते जाना।